So continue करते हैं, without wasting our time, defense mechanism देखिए, last class में हमने बात करी थी किसाब defense mechanism का introduction क्या है किसने उसको term दिया, क्या उसकी definition थी और साथी साथ हमने देखे थी, क्या क्या purpose आपने देखे defense mechanism की आज हम बात करना चाहेंगे आपसे types of defense mechanism दो भागों में बटा हुआ है, एक तरफ है positive defense mechanism और दूसरी और है negative defense mechanism जो आज हम बात करना चाहेंगे आपसे, वो बात करेंगे पहले negative defense mechanism पर लेकिन दोनों में difference स्टार्ट करने से पहले, मैं एक सवाल आप लोगों से पूछना चाहूँगा तो आप positive हो या negative दोनों ही mechanism body को बचाने का काम कर रहे है, दोनों ही हमारी बचाने के लिए काम में है दोनों का ही main मकसद क्या है, हमने पढ़ा था last class में इस stress को कम कर देना जब stress कम करने के लिए positive भी काम में आ रहा है, negative भी काम में आ रहा है हैं दोनों हमारे लिए बेनिफिशल दोनों का काम सेम है इस्ट्रेस को कम करना एंसायटी को कम करना लेकिन कीया हैसा रीजन है कि साraभ कुछ पढगे positive defensive mechanism में और कुछ की बात करें इस प्रकार के defense mechanism body के जिनका आपकी mental health पे आपकी personality पे negative impact नहीं पड़ता है जब आप positive defense mechanism को limited time period के लिए काम में लेते हैं तो आपकी personality और mental health के उपर कोई भी negative impact नहीं पड़ता है जश्ट इसके opposite negative defense mechanism की बात करें जैसा कि नाम ही अपने आप में बता रहा है कि सब मैं कैसा हूँ नकारात्मक हूँ negative हूँ नेगेटिव defense mechanism को आपने जैसे ही यूज किया चाहे single बार यूज करें या बार बार multiple time आप यूज करें जैसे ही आपने negative यूज किया आपके mental health पर as well as आपकी personality के उपर negative impact डालेगा कौन सा defense mechanism negative defense mechanism यही दोनों के बीच में basic फर्ख है कि साब positive को positive क्यों का गया और negative को negative क्यों बोला गया I hope आपको समझ माया होगा basic difference दोनों के बीच में क्या है positive और negative के बीच में तो आईए पहले बात करते हैं negative defense mechanism कौन-कौन से negative defense mechanism है जो आपकी, मेरी, हमारी सब की body कभी ना कभी काम में लेती है हमने पहले ही बात की थी कि सब defense mechanism का main purpose, main उद्देश है stress को कम करना, anxiety को कम करना, इसका मतलब हमारे दुनिया में, हमारे समाज में, family में, घर, परिवार में आप और में, सब ही कभी ना कभी defense mechanism का use करते हैं उसके पीचे कारण क्या है साब, उसके पीचे कारण जो ये word लिखा हुआ है board पर stress, तनाव, ये word ही main reason है defense mechanism के पीछे दुनिया में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा, जो कभी ना कभी stress feel नहीं किया होगा हर कोई अपने life में कभी ना कभी किसी ना किसी level पर stress को feel करता है और जब जब stress feel होती है, हमारी body क्या काम में लिती है, defense mechanism तो आईए, अब देखते हैं, negative defense mechanism कौन कौन से है, number one ये देखिए, board पर लिखा हुआ है, आपके सामने, denial denial का अगर हम बात करें, हिंदी मतलब में, denial का मतलब क्या है साफ साफ मना कर देना, किसी बात को नहीं मानना, इनकार कर देना जब आप इसकी पढ़ेंगे definition, तो समझ मायाएगा कि साफ जो denial है, उसका मतलब क्या निकलना चाहिए देखिए इधर, a client do not want to accept reality a client कोई भी व्यक्ती, do not want, नहीं चाहता है, साफ क्या नहीं चाहता है accept, अपनाना नहीं चाहता है, किसको अपनाना नहीं चाहता है सच्चाई को अपनाना नहीं चाहता है, इसका मतलब कोई भी ऐसी बात हो, जो true गटना हो, सच्ची गटना हो उसको सुनते ही उसके अंदर क्या बढ़ने लग जाए, anxiety, या फिर stress तो उस बात को वो person मानने के लिए तयार ही नहीं है एक छोड़ा सा एक्जामपल से समझेंगे, a client want to take the opinion of doctor, या other doctor लिख दें आपर, other doctor after diagnosed cancer इसाब एक वेक्ती है, जिसको डॉक्टर साब ने बता दिया है कि आपको क्या हो चुका है, cancer हो चुका है लेकिन person जब वहाँ से बाहर आया clinic से, उसके बार में दूसरे doctor के पास चला गया, इसका मतलब इसका मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि साब उस person को doctor की बातों पे भरोसा नहीं था इसका मतलब सीधा सा है, सच्चाई जैसे ही पता लगी कि साब मुझे कौन सी बिमारी हो गई है, cancer और आप जानते हैं, cancer अभी तक हमारे देश में इसका treatment होना बहुत मुश्किल है अभी तक इतना advance system नहीं आया है कि साब आप cancer को आखरी stage में cure करना काफी हद तक possible अभी तक नहीं हो पाया है तो जैसे ही person ने सुना कि साब मुझे क्या हो गया है, cancer हो गया है, सुनते ही क्या बढ़ गई उसकी, anxiety anxiety, anxiety बढ़ी tension में आ गया, क्या बढ़ गया उसका, stress का level बढ़ गया, और याद करो आप लोग पीछे जाकर वापस, stress और anxiety को कम करना, किसका उद्देश्य है, defense mechanism का, तो person क्या करेगा, साब, दूसरे डॉक्टर का opinion लेने जाएगा, कि साब डॉक्टर साब मुझे वापस से आ mechanism यूज़ कर रहा है, जिसका नाम हमने क्या पढ़ा, denial defense mechanism, I hope आपको समझ माया होकर denial का मतलब, एक बार मैं फिर बताता हूँ आपको, denial का मतलब होता है, साफ साफ मना कर देना, किसको मना कर देना, साब, सच्चाई को मना कर देना, सच्चाई को नहीं मानना, सच्च्च्च् पर, cancer, diagnosed हुआ है, cancer सच्च्चाई को नहीं मान रहा है, दूसरे doctor का opinion लेने को तयार हो गया है, person, इसका मतलब, अपनी body के अंदर anxiety और stress को कम करने के लिए, क्या यूज़ किया उसने, denial defense mechanism, I hope आपको समझ माया होका denial, proceed करते हैं, दूसरा negative defense mechanism, इसका नाम आप देखें, नाम क् है उसका displacement, displacement आपको दिखाई दे रहा है, आप लिखा हुआ, आप लोग बिल्कुल basic से पढ़ना स्टार्ट करें, displacement का मतलब क्या है सब, common term अगर मैं पूछूं, English में displacement का मतलब क्या होता है, तो आप लोग बताएंगे, किसला displacement का मतलब है, एक जगह से दूसरी जगह के उसाब, negative defense mechanism, displacement, इसमें भी person बिल्कुल ऐसा ही करता है, देखिए धरा definition, when a client transfer his negative emotion or anger, जब कभी भी कोई व्यक्ती transfer करता है, किसको transfer करता है, अपने negative emotions को, या फिर अपने गुसे को, अपने anger को, कहा transfer करता है, from more threatening, threatening, threatening का मतलब, जहां खतरा हो, more threatening, जहां ज़्यादा खतरा हो, area, to less threatening area, जहां पर आपको कम खतरा हो, आपने वो negative emotion, वो गुसा पूरा कहां उतार दिया, more threatening से लिया, और कहां छोड़ दिया, less threatening person, या फिर less threatening area पर, तो हम बात कर रहे हैं, displacement, defense mechanism की, इसमें हमने बताया, according to definition, जब कोई व्यक्ति अपने negative emotions को, जहां ज़्यादा खतरा है, अपने emotions express करने पर, वहां express नहीं करके, जहां पर कम खतरा है, वहां पर transfer कर देता है, तो वह कौन सा defense mechanism काम में लेता है, displacement, तो रध्यान से देखी, एक common सा example देता हूँ मैं आप लोगों को, जब हम class में पढ़ रहे हैं, class में पढ़ते पढ़ते, आप लोग बातचीत करने लग गए, और किसी teacher ने आपको खड़ा करके, डाटना स्टार्ट कर दी, तो commonly होता है कि सब teacher को आप लोग वापस परट के जवाब नहीं देते हैं, लेकिन क्या हूँ आप लास में इतने लोगों की बीच में बोलने पर क्या आया आपको, एंगर, गुस्सा जब आपको आया, जब गुस्सा जब आया, stress बढ़ गया, anxiety बढ़ गई, अब कहीं न कहीं तो उतारना है, अगर गुस्सा उतरेगा नहीं, anxiety कम नहीं होगी, तो हमारी body का internal environment maintain नहीं हो पाएगा, इसलिए आप लोग क्या करेंगे, उस वक्त कुछ नहीं ब कर दिया, क्या किया, आपने, displace कर दिया, किसको displace कर दिया, अपने गुस्से को displace कर दिया, more threatening कौन था है आपर, teacher, teacher को अगर आपने परड़ के जवाब दिया, हो सकता है, class चे बार कर दिये जाओ, हो सकता है, principal के पास पहुचा दिये जाओ, लेकिन less threatening, छोटे भाई पर किया, जादा से जादा, आपको परड़ कुछ बोल सकता है, मार सकता नहीं है, क्योंकि आप बड़े हैं, तो आपने क्या किया, anger को भी transfer कर दिया, anxiety और stress को भी कम कर दिया, कौन से defense mechanism के माध्यम से कर दिया, displacement, यहाँ पर example भी लिखा है, a person transfer his anger on his wife or child after punished by his boss, किसाब एक व्यक् punishment दे दी है, अब boss को तो कुछ बोल नहीं पाएगा, तो boss क्या हो गए, इसके अंदर more threatening, खत्रा जादा है, अगर boss को जवाब दे दिया, हो सकता है, नौकरी चली जाए, हो सकता है, जादा काम मिल जाए, हो सकता है, आपको over work करना पड़े, overtime करना पड़े, तो क्या हुआ, घ गर पर आए, घर पर आकर जैसे ही देखा wife, या आपके बच्चे, वहाँ पर आपने अपना गुस्सा उतार दिया, लेकिन जैसे ही आपने किया, बच्चे के मन में और wife के मन में आपकी image कैसी बन गई, कैसी बन गई, आपकी image बन गई है, साब negative, कि तो बिना कारण ही हम पर उस्सा करते हैं, हमारी गलती नहीं है, फिर भी हमको पीटते हैं, मारते हैं, तो आप देखिए, पढ़ रहे हैं, negative defense mechanism, example पर फोकस करिए, wife और child के मन में कैसी feeling आई, negative इसलिए मैंने क्या बताया था आपको, जैसे ही आप इसको use करेंगे, personality और mental health पर कैसा impact पढ़ेगा, negative impact प mechanism, denial और displacement के बाद, जो next, हमारा negative defense mechanism है, उसका नाम देखिए, आप लोग, projection, projection वर्ड आपने कहीं ना कहीं सुना होगा, या एक instrument हमारे पास एक जो machine आती है, projector नाम से, वो आपने देखी होगी, projector काम क्या होता है साब कि आप उसको कहीं दूर place करते हैं, उस पर जो भी चीज़ आप रखते हैं, वो क्या करता है, project करता है, या नि दिखाता है कहां पर सामने वाली दिवार पर, same वैसा ही defense mechanism है, projection, देखी definition, a person blame to others for his mistakes or weakness, जब कभी भी आप अपनी गलती और अपनी कमजोर के लिए, दूसरों को दोशी टहरा है कि साब मेरी गलती इस काम में नहीं है, जो गलती हुई है, वो मेरे कारण नहीं हुई, किसी और के कारण हुई है, तो आप कौन सा defense mechanism काम में ले रहे हैं, projection नाम का defense mechanism काम में ले रहे हैं, हम लोग, example देखिए, a student सबसे common example है, आप लोग सबस नहीं किया कि साब कभी ये defense mechanism में पढ़ना पड़ जाएगा, लेकिन आज देखिए, a student blamed to his teacher after failure in exam, जब कभी भी आप परिक्षा में fail हो जाएंगे, घरवाले पूछेंगे कि बता बेटा fail क्यों हुआ, आप क्या कह देंगे, कि सब पिता जी माता जी हमारे teacher थे, उन्हो किस की थी, आप लोगों की, blame कर दिया, project कर दिया, क्या project कर दी साब, खुद की mistakes को, खुद की कमजोरी कमजोरी थी कि पढ़ाई नहीं हो पाई आप से, आपकी गलती थी, आपकी mistake थी कि आपने पढ़ाई time रहते हुए, नहीं करी, गरवालों ने पूछा, क्या कर दिया साब पूछा तुरंत घबराट हुई क्या जवाब देना चाहिए हमको जवाब क्या दिया अपने किसाब एक टीचर आयद या बढ़ाने के लिए उन्होंने हमको ठीक से नहीं पढ़ाया इसलिए मैं क्या हो गया हूँ फेल हो गया हम सबसे कॉमन एक्जामपल है प्रोजेक्शन का जो आप लोग लगातार क्लासों में काम में लेते रहते हैं किसाब कुछ भी गलती हो मार्क्स कम आये क्यों आए साब टीचर ने सही से नहीं पढ़ाया आपके सेशनल में मार्क्स कम भेजे गए क्यो नहीं किसाब example पर focus करें alcoholic patient alcoholic का मतलब ऐसे लोग बाग जो लगातार क्या करते हैं drink करते रहते हैं blame to peer group for his habit आप उनसे पूछें किसाब आप शराब पीना क्यों शरू कर दिया क्यों आप लोग शराब पीते हैं बोलेंगे किसाब मेरी गलती नहीं है शराब पीने में मुझे कुछ मज़ा नहीं आता ये सब की सब गलती किसकी है peer group की यानि हम उम्र के दोस्त आपके friends कि मैं नहीं पीता हूँ पिलाने वाले कौन है मेरे साथी हैं मेरे peer group वाले हैं उन्होंने मुझे पिला दिया गलती खुद की इल्जाम किस पे थोप दिया अपने अपने दोस्तों पर किसाब उन्होंने मुझे पिला दी है इसका मतलब कौन सा defense mechanism का मिलिया आप लोगों ने projection नाम का defense mechanism जो किसमें पढ़ रहे हम negative defense mechanism I hope आपको समझ में आया होगा प्रोजेक्शन का मतलब simple the point समझ लें अपनी गलतियों के लिए किसी और को जिम्वेदार टेहराना कहलाता है projection आगे प्रोसीड करें अगला defense mechanism है उसका नाम है suppression suppression का मतलब कौमनली हम जानते है किसी चीज को suppress कर देना छुपाने की कोशिश करना दबाने की कोशिश करना वही कहलाता है suppression देखिए साब a person consciously consciously मतलब आप खुद चाहा रहे हैं want to forget किसी चीज को भूलना वो चीज कौन सी है वो बात कौन सी है वो बात है traumatic traumatic का मतलब कोई भी ऐसा हादसा जो आपको क्या करवा दे that can cause stress या anxiety इसका मतलब ऐसा कोई भी हादसा कोई भी ऐसी बाद जो आप में क्या produce करवा रही है anxiety produce करवा रही है आप क्या चाह रहे हैं कि हम उसको बूल जाएं लगातार conscious level पर जानि जागरित तवस्ता में आपका दिमाग लगातार कोशिश में कि वो चीज आपको बार-बार याद नहीं आए definition अगर थोड़ी confusion लगी आप लोगों को जड़ा इधर focus करिए example पे माल लीजिए आप और आपका friend दोनों के दोनों BSC nursing first year का exam देने जा रहे थे बहुत अच्छी दोस्ती है आप लोगों के अंदर जैसे ही exam center में पहुचने वाले थे किसी बात को लेकर आप दोनों में क्या हो गई लड़ाई हो गई बहस हो गई लड़ाई हो गई लगातार बहस चल रही है इसी देर में वहाँ से period के आवाज आई किसा आप exam start होने वाला है लड़ाई आपने वहाँ छोड़ दी सीधे पहुच गए कहाँ पर exam hall के अंदर examination hall के अंदर पहुच गए जैसे ही paper करने बैठे question आया question आने से पहले दिमाग में क्या चल रहा है आपके fight जो लड़ाई आपकी उससे हुई आप लगातार सोच रहे हैं कि मैंने उसके लिए क्या कुछ नहीं किया बहुत अच्छा दोस्ता मेरा आज उसने मेरे से लड़ाई कर ली हमारी दोस्ती खत्म अब कभी भी मैं उससे बात नहीं करूँगा कहीं साथ नहीं जाओंगा उसके लगातार कोशिश कर रहे हैं फिर आप क्या बोलेंगे अपने आप से छोड़ो इस लड़ाई को कहाँ फोकस करना चाहिए केवल और केवल किस पे फोकस करो एक्जाम के ओपर लेकिन एक्जाम पे फोकस करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको कौन शियस लेवल पर जाकर जो लड़ाई आपकी दोच से हुई है उसको क्या करना पड़ेगा बुलाना पड़ेगा दबाना पड़ेगा दबा रहे हो बुला रहे हो कौन सा defense mechanism काम में ले रहा है suppression आप लगातर कोशिश करते रहे time निकलता गया exam हो चुका है result आया result में क्या आया आपके marks fail जैसे ही fail result आया समाज में image कैसी बनी है आपके साब पड़ता लिखता नहीं है fail हो गया image कौन सी बन के निकल क्या आई negative defense mechanism का नाम याद करिए आप लोग negative defense mechanism लगातार कोशिश कर रहे हो traumatic event को भूलने की और उसके कारण से आपकी personality और mental health पे लगातार negative impact पड़ रहा है उसे ही हम लोग क्या बोल की चल रहे है suppression जो कैसा defense mechanism है negative defense mechanism आगे प्रोसीड करते है negative defense mechanism में जो हमारा अगला defense mechanism है उसका नाम है fantasy fantasy का दूसरा नाम हम देखें इसका दूसरा नाम निकल के आता है day dreaming अब शायद आपको fantasy words की समझ में आ गया होगा कि साब इस defense mechanism में क्या होने वाला है day dreaming day का मतलब है दिन और dreaming का मतलब है सपने देखना यानि दिन में सपने देखते रहना अब आप पूछेंगे कि साब सपने देखना तो अच्छी बात है खराब बात नहीं है सपने देखना बिलकुल साब अच्छी बात है सपने देखना लेकिन सपने देखकर ही खुश हो जाना उनके लिए मेहनत नहीं करना पूरा करने के लिए वो गलत बात है इस डिफेंस मेकनिजम में बिलकुल हम लोग भी वैसा ही करते हैं देखी डेफिनिशन ए परसन बिकम हैपी और सेटिस्वाइड बाई अचीवमेंट इन ड्रीम्स कोई भी एक वेक्ति है वो खुश हो रहा है सेटिस्वाइड हो रहा है याद किजिए परप डिफेंस मेकनिजम के परपस पहले वाले वीडियो में जो आपका अवेलेबल है आपके उपर आई बटन के उपर उसमें आप जाकर देख सकते हैं लिखवाया था परपस के अंदर टू बिकम सैटिस्वाइड देखिए वर्ड रिपीट हुआ है वापस से इस खुद को सेटिस्वाइड कर रहा है सेटिस्वाइड करतो रहा है अचीवमेंट भी हो रहा है लेकिन कहां हो रहा है रियल में नहीं हो रहा है कहां हो रहा है डीम्स में सपनों की दुनिया में ही खुश हो रहा है पड़सा उसके पूरा करने के लिए मैनत नहीं कर रहा है यह कौन सा mechanism है fantasy या फिर day dreaming example पर focus करिए माल लीजी आपके exam आने वाले हैं तयारी आपकी नहीं है B.S.C. nursing first year के exam exam 2-3 महीने में हो जाएंगे माल लीजी date आ चुकी है आपकी तयारी नहीं हो पई किताब खोल के बैठते हैं कुछ यार नहीं होता है किताब अब बंद कर देते हैं सोचना start करते हैं सोचना सपने देखना start करते हैं किसाब सपना क्या देखा जो आपने अभी तक पढ़ा या नहीं पढ़ा question बिल्कूल ऐसे आई जो आपको आते थे या check करने वाले ने आपकी कॉपी ऐसे चेक कर दी बिना पड़े हुए आपको नंबर दे दिए पूरे पूरे 80 में से आपके नंबर आगे 75 ऐसा कुछ आपने सोच लिया जैसे ही सोचा मन ही मन बड़े खुश होना स्टार्ट हुआ हैपी होना स्टार्ट हो गए मन ही मन कहां पर सपनों के अंदर आपने स्टार्ट होना कर दिया तो आप कौन सा डिफेंस मेकनिजम काम ले रहे हैं फैंटसी डिफेंस मेकनिजम जो टेंचन आपको यह सोच के हुई थी की सब तयारी नहीं है फेल हो जाएंगे उसको कम करने के लिए आपने क्या अपनाया कि नेगेटिव डिफेंस मेकनिजम फेंटेसी लेकिन सपनों में सोचने से माक्स नहीं आने वाले माक्स आएंगे पढ़कर याद करके तो अगर आपने वह अचीव नहीं किया कि वह सब नहीं देखते रहे गए फाइनली फेल हो जाओगे इंप्रेशन आपकी पर्सनलिटी के ऊपर कैसा जाएगा नेगेटिव बार बार पॉइंट आउट कर रहा हूं नेगेटिव डिफेंस मेकनिजम नाम क्यों रखा गया है तो आप देख सकते हैं चितने भी डिफेंस मेकनिजम पढ़ रहे हैं या और जो पढ़ने वाले हैं सब में आपकी इमेज कैसी बन रही है नेगेटिव इमेज नेगेटिव इंपक्त आपके उपर पढ़ रहा है इसलिए नाम क्या दिया गया है नेगेटिव डिफेंस मेकनिजम एक्जामपल चुका हूँ बॉस क्या बन गया आपके अंडर काम करने वाला आप उसे पनिश्मेंट दे रहे हो सपने इस अपने बैटे-बैटे खुश हो रहे हो तो कौन सा डिफेंस मेकनिजम काम में ले रहे हैं हम लोग फेंटेसी या फिर डे ड्रेमी प्रोसीड करते हैं अगले डिफेंस मेकनिजम की तरफ जिसका नाम है रीग्रेशन अभी तो हमने पढ़ाता साब सप्रेशन जान बुच कर भूलने की कोशिश करना अब पढ़ रहे हैं रीग्रेशन रीग्रेशन का मतलब सिंपल सा है फ्लाइ टू चाइल्ड हुड बच्पन की तरफ उड़ जाना इसका मतलब यह नहीं है किसा कोई टाइम मशीन है जिसमें बैठकर आप आपस कहां पहुँच जाएंगे बच्पन के अंदर इसका सिंपल सा मतलब है जब कोई मैच्पन बियक्ति कैसा बियो करता है बच्चे की जैसा बियो करता है समस्यद्रों की तरह बियår करना उसने स्टाट कर दिया उसने कौन सा डिफेंज मेकनिजम काम में लिया Regression Fly to Childhood Example देखिए A nurse start cry during error in drug administration Future में आप सभी लोग nurse बनने वाले हैं हॉस्टिल में काम करेंगे वहाँ पर कभी ना कभी किसी ना किसी लेवल पर जाकर हमसे आपसे सबसे कुछ ना कुछ गलतियां होती है तो आप लोग काम कर रहे थे वहाँ पर आपसे भी गलती हुई Drug Administration के दोरान Drug Administration का मतलब क्या है दवाई या जो Medicine's डॉक्टर ने प्रस्क्राइब की है वो पेशेंट को देना खिलाना या जो भी injection का मेथड है उससे उसके अंदर administer करना आप दवाई दे रहे थे खिला रहे थे जो भी कर रहे थे उस दौरान आपसे क्या हो गई कुछ गलती हो गई इस procedure के अंदर इस process में कुछ गलती कर दी है अपने Drug Administration के अंदर जब आपने गलती करी है आपकी Senior ने आपको डाटना स्टार्ट की डाट पड़ेगी गलती हो गई कोई कि पेशेंट की जान बहुत अनमोल है और नर्सिंग का तो मतलब ही है यह पेशेंट की सेवा करना सेवा करना में जब गढ़बढ हो गई Senior ने डाटना स्टार्ट किया तो एक मैचूर परसन तो क्या करता सौरी बोलता अपनी गलती एसेप्ट करता और आगे मूब ऑन करता लेकिन आपने क्या किया साब जैसे ही डाट परना स्टार्ट हुई क्या स्टार्ट कर दिया आपने क्राए रोना स्टार्ट कर दिया रोता कौन है मुझे बताओ आप लोग क्या छोटे बच्चे चोटे बच्चे रोने स्टार्ट कर देते हैं कुछ भी डाटते ही हम मैचोर हो चुके हैं तो रोते नहीं है सौरी बॉल के आगे फॉरवर्ड आगे बढ़ जाते हैं लेकिन आपने अगर रोना स्टार्ट कर दिया यानि कैसा भीएव कर दिया आपने चाइल्ड बच्चों के जैसा भीएव किया आपने मैचोर होने के बाद भी तो आपने कौन सा मेकनिजम अपनाया रिग्रेशन इस रोने से आपको फायदा तो मिलेगा डाट पढ़ना बंद हो जाएगी एंजाइटी कम हो जाएगी लेकिन इमेज कैसी बन जाएगी अब आपके होस्पिटल में के साब इसको कोई भी कुछ ना कहो क्यों अगर आपने इसको कुछ भी कहा क्या स्टार्ट कर देगा या कर देगी नर्स रोना स्टार्ट कर देगी इंपक्ट कैसा आया आपकी इमेज के ओपर नेगेटिव कौन सा मेकनिजम अपना है आपने री ग्रेशन अंडेस्टेंड आपको समझ में आया होगा रिग्रेशन का मतलब जिसका सिंपल सा मतलब है फ्लाइटू चाइ Conversion Conversion का मतलब क्या है साब Convert कर देना बदल देना चीज़ों को किसको बदल दिया आपने देखी इदर psychological problems यानि problem physical नहीं है शरीर में कोई दिक्कत नहीं है परसन के दिक्कत कहां पर है psychological मतलब mental level पर दिक्कत है पेशेंट ने क्या किया psychological problems को convert कर दिया या express दूसरे को show कर रहा दिखाना दूसरे को इसका मतलब है express by physical symptoms शारिरिक symptoms के माध्यम से psychological problems को patient show कर रहा है तो वो कौन सा defense mechanism काम में ले रहा है Conversion एक्जामपल पर दियान दीजिए पहला है sudden blackout अचानक से अंधेरा चा जाना कई लोग आपने व्यक्ति ऐसे देखे होंगे जब लड़ाई होती है आप से उनकी लड़ाई हुई आपने डाटना स्टार्ट किया लड़े जगडे में कुछ दो चार शब्द आपने बोले तो वो बिलकुल चुप चाप होके खड़े हो जाएंगे क्या कहते हैं उस टर्म को सड़न ब्लैक आउट हो जाना आखों के आगे अंधेरा चा जाना इसका मतलब हिंदी में आखों में दिक्कत नहीं है आखे बराबर काम कर रही है रोशनी बराबर ठीक है 6x6 की उसकी नजर है लेकिन फिर भी चुप चाप आखों के आगे ऐसे लगेगा पेशिन को क्या हो गया है साब अंधेरा चा गया है सड़न ब्लैक आउट हो गया है जब कई लोग दूसरे आपने देखे होंगे जब लड़ाई होती है गुस्सा आता है एंजाइटी बढ़ जाती है और वो बोलने की कोशिश करते हैं लेकिन आवाज नहीं निकलती है आवाज का नहीं निकलना कहलाता है एफोनिया और आपको पता है हमारे पास आवाज निकालने वाला जो ओर्गन है उसका नाम है लेरिंग्स इस पेशेंट के लेरिंग्स में कोई भी दिक्कत नहीं है क्योंकि हमने लिखा है पहले ही प्रबलम कॉनसी है साइको लोजीकल प्रबलम है इसका मतलब लेरिंग्स में तो नहीं है प्रबलम लेकिन प्रबलम नहीं होने के बार भी जब लड़ाई में स्ट्रेस बढ़ी पेशेंट ने बोलने की कोशिश करा ये क्या हो गया साब stress बढ़ते ही आवाज आना क्या हो गई बंद हो चुकी है जब ऐसा patient करने लग जाए या person करने लग जाए तो वो कौन सा defense mechanism काम में ले रहा है conversion defense mechanism I hope आपको समझ में आया होंगे जो आज हमने discuss करे negative defense mechanism negative defense mechanism के बारे में हमने बता दिया है आपको कौन कौन से mechanism थे क्या उनकी definition है और क्या उनके example है exam point of view से defense mechanism का question पूरे पूरे chances है कि साब BSA nursing के main exam में आपसे question पूछा जाए as a short note या 8 marks का जो भी examiner का pattern हो उसके according इसके आने के chances पूरे पूरे हैं तो आज की class में हमने बात करिए negative defense mechanism की next class में बात करेंगे इसी topic को continue करेंगे और पूरा करेंगे topic जिसका नाम है defense mechanism फिर भी अगर आप लोगों को defense mechanism के regarding कोई भी question हो कैसी भी क्योरी हो तो आप अपने comment section में जाके हमें comment करिए अगले वीडियो में problem आपके solve करने की कोशिश की जाएगी बाकी बाते करेंगे next lecture के अंदर okay thank you